हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी अच्छे से चल रही होगी। Bihar ssc यानी बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा लगातार जो भर्ती है, चाहे वो bssc second inter level हो, bssc cgl 4 के लेकर के अपडेट हो और cgl 3 है, अ, जो अभी रिजल्ट आया है उसमें एडिशनल। इसके अलावा जो एक सबसे बड़ी भर्ती होने वाली है और बिहार के सबसे बड़ा भर्ती होने वाला है इतिहास का, जिसमें चूँकि वन डे एग्जाम की बात करें अगर कर्मचारी में, टीचर की बात छोड़ दे तो ये सबसे बड़ा भर्ती होने वाला है जो 50,000 प्लस पदों पे ये भर्ती आपको देखने को आ, मिलेगा। ये है बिहार परिचारी भर्ती। और सबसे खास बात इसका ये है कि अगर आप केवल टेंथ पास भी है ना तो बिल्कुल आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो हम लोग यहाँ पे जानेंगे चयन की प्रक्रिया, योग्यता और सभी जानकारी। और सबसे बड़ा खास चीज़ ये कि इस बार जो नोटिस जारी किया गया है इस भर्ती के रिगार्डिंग, उसमें क्या अपडेट दिया गया है इस भर्ती को लेकर के और कब तक ये भर्ती आ जाएगी आपके बीच में, कैसे आपको तैयारी करना है, इन सब मुद्दों पे हम लोग बात करने वाले हैं। ये जो लेटर देखेंगे साथियों, सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार का है, जिसमें प्रेषक डॉक्टर बी राजेंद्र हैं, सरकार के प्रधान सचिव। और सेवा में देखेंगे तो सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सभी प्रमंडलीय आयुक्त बिहार, सभी जिला पदाधिकारी। दिनांक देखेंगे तो ये 7 दिसंबर 2023 का डेट है। और यहाँ पे देखेंगे तो विषय में दिया गया है, बिहार कर्मचारी चयन आयोग को स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट कोटि फोर के रिक्त पदों की अधियाचना उपलब्ध कराने के संबंध में। अब यहाँ पे एक चीज़ आपने देखा कि जो कार्यालय परिचारी है, चूँकि इसी भर्ती के बारे में हम लोग अपडेट पे देखने वाले हैं, तो यहाँ पे देखेंगे आपका ये कार्यालय परिचारी जो कि केवल टेंथ पास अगर आप हैं तो बिल्कुल इसके लिए एलिजिबल हैं। अब ये भर्ती कब आएगी सारा चीज़ यहाँ पे आपका क्लियर होने वाला है इसी लेटर के माध्यम से। प्रसंग में देखेंगे तो सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना का पत्रांक यहाँ पर नंबर दिया गया है, डेट 5 अक्टूबर है। और इसके अलावा यहाँ पे 26 सितंबर का भी डेट यहाँ पे मेंशन जो किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कि विषय में क्या लिखा गया है कि उपयुक्त विषय के संदर्भ में कहना है कि प्रसंग वर्णित पत्र द्वारा बिहार कर्मचारी चयन आयोग को आगामी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट कोटि फोर के रिक्त पदों को अधियाचना सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से उपलब्ध कराने हेतु अनुरोध किया गया है। कोई भी भर्ती होती है साथियों तो सबसे पहले सामान्य प्रशासन विभाग उस डिपार्टमेंट से, जिस डिपार्टमेंट से भर्ती आने वाली है, वहाँ पे एक लेटर लिखा जाता है कि आप अपने स्तर से भर्ती जो है उसको बताइए कि कितने पद अभी वर्तमान में आ, उस पर कर्मचारी कार्यरत है और कितना खाली है, उसमें ज़रूरत कितना है, आवश्यकता बल के अनुसार जो है रोस्टर क्लियर किया जाता है। तो यहाँ पे दिया गया कि विदित हो कि बिहार राज्य विधानमंडल द्वारा, चूँकि अभी क्या है, ये जो हमने पहले भी आपको अपडेट किया था कि ग्रुप डी की भर्ती आ रही है लगभग 50,000 पदों पे, और हमने ये भी बताया था कि दिसंबर में ये भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी, सारा चीज़ सही चल रहा था।
अब इस भर्ती में डिले इसलिए हुआ, हालांकि अब ज़्यादा डिले नहीं हुआ क्योंकि इस भर्ती के रिगार्डिंग ही ये नोटिस है। क्योंकि नया यहाँ पे रिजर्वेशन पॉलिसी लागू हुआ बिहार में, जो उन्नीस स्लैश दो हज़ार तेईस के नाम से है नोटिफिकेशन। यहाँ पे बिहार में पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण, जिसमें आपका S C S T E B C B C को आ, संशोधित करके इनका आरक्षण बढ़ाया गया। और इसका बाईस ग्यारह का लेटर है, जिसमें आपको एस सी को बीस प्रतिशत, एस टी को दो प्रतिशत और ई बी सी को पच्चीस प्रतिशत और बी सी को अट्ठारह प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। और इसके अलावा आपका ई डब्ल्यू एस का पहले से जो दस परसेंट लागू है वो लागू है। तो टोटल अब बात करें बिहार में तो आपका सौ में पचहत्तर परसेंट जो सीटें हैं वो रिजर्व हो गई है। चूँकि पहले के अनुसार रोस्टर क्लियर किया गया था तो अब उस रोस्टर को हटा दिया गया है। अब नए सिरे से यहाँ पर भर्ती का काउंट किया जाएगा, इसीलिए भर्ती दिसंबर में ना करके जनवरी में आ रही है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इसी के रिगार्डिंग ये है मेंशन जो किया गया है कि अतएव बिहार कर्मचारी चयन आयोग को आगामी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, कार्यालय परिचारी जो कि हम लोग अभी बात कर रहे हैं, यानी कोटि फोर का लेवल चतुर्थ वर्गीय ये होता है पोस्ट, रिक्त पदों की अधियाचना सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से उपलब्ध कराने के संदर्भ में सभी विभागाध्यक्ष, सभी प्रमंडलीय आयुक्त, सभी जिला पदाधिकारी के साथ मुख्य सचिव बिहार की अध्यक्षता में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दिनांक बाईस बारह यानी बाईस दिसंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का डेट निर्धारित किया गया है, जिसमें आपका पूर्वाह्न ग्यारह तीस बजे यानी साढ़े ग्यारह बजे से एक समीक्षा बैठक आहूत की गई है। आ, उसी के माध्यम से इस भर्ती पे डिटेल्स में किस डिपार्टमेंट में कितना सीटें खाली है उस पर बात किया जाएगा और तब ये रोस्टर क्लियर करके ये भर्ती आपके बीच में आ जाएगी। अब बात करें कि भर्ती में कितना समय और लग सकता है, तो ये भर्ती अब आपका जनवरी से ज़्यादा डिले नहीं होगा, आ, बिल्कुल ये भर्ती जनवरी में आ रही है। और सबसे बड़ा चीज़ कि आपका केवल टेंथ में पास होना इसके लिए आवश्यक है। रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे जहाँ तक अभी ये चूँकि नोटिफिकेशन आएगा तो और क्लियर हो जाएगा, लेकिन अभी आप मान के चलिए कि सौ नंबर का रिटर्न टेस्ट होगा आपका, और जिसमें आपका हिंदी भी रहेगा। आपका यहाँ पे सब्जेक्ट की बात कर ले तो हिंदी से रहेगा क्वेश्चन, आपका रीजनिंग से क्वेश्चन रहेगा, रीजनिंग मैथ मिलाकर एक ही साथ, साइंस रहेगा और जीके जीएस से सिलेबस रहेगा, यानी इस बार इसमें हिंदी भी रहेगा। चूँकि आप देखेंगे कि सी जी एल फोर में और चाहे वो इंटर स्तरीय एग्जाम है bssc का, तो उसमें आपका जो मेरिट बेसिस वाला होता है उसमें हिंदी नहीं पूछा जाता है, हिंदी अलग से मेंस में क्वालिफाई के लिए पूछा जाता है। लेकिन इसमें जो आपका क्वालिफाइंग, इसमें जो मेरिट बनेगा उसी पेपर में हिंदी भी इंक्लूड है और उसका नंबर भी आपका मेरिट में ऐड होगा। तो थोड़ा सा इसका अलग है सिलेबस, चूँकि इसमें हिंदी भी आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन है जॉब मस्त जो टेंथ पास है उनके लिए, और ऑफिशियल जॉब है फुली तरीके से। हर डिपार्टमेंट से आपको यहाँ पे वैकेंसी आएगी, चाहे वो ब्लॉक हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो, सभी जगह परिचारी का भर्ती होता है, तो उन सबको इंक्लूड करके इसी में शामिल किया जाएगा। तो आप लोग अच्छे से तैयारी करें, बाकी भर्ती जनवरी में आ रही है, इसके साथ और भी अपडेट्स होंगे तो हम फिर मिलेंगे आपके साथ में, और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।